भारत एक ऐसा राश्ट्र है जो सभी परिभाशाओं से परे है जिसकी प्राचीनता कथाओं से भी पुरानी है भारत ने संभावनाओं की चोटियों को और गहरे दुखों को देखा है अपने सदियों पुराने अस्तित्व के दौरान आजादी के इन सतर सालों में से पहले कुछ दशक विभाजन से मिले दर्द में और एक देश के रूप में अपना अस्तित्व बरकरार रखने के संघर्ष में चले गए पिछले 20-25 वर्षों से हम विकास के मार्ग पर आगे बढ़ते रहे हैं आज भारत एक दहलीज पर खड़ा है जहां हम ज्यादा जागरूकता से भरे और सभी को साथ लेकर चलने वाले विकास की ओर बढ़ सकते हैं यही समय है जब पूरे देश को एक जुट और जागरूक होकर एक नया माहौल तयार करना होगा एक ऐसा माहौल जिससे हमारा भविष्य बाहरी प्रभावों पर आधारत न हो बलकि इसका आधार वो चीजे हों जो हमारे लिए कारगर हों इस संस्कृती में दुनिया को सफलता की नई मिसाल प्रस्तुत करने की क्षमता है जिसमें आंतरिक और बाहरी भलाई दोनों शामिल हों पहली बार हम एक पीडी के रूप में इस मुकाम पर पहुँच गए हैं जहां हमारे पास इस ग्रह की हर मानवी समस्या के समाधान के लिए सभी जरूरी संसाधन, क्षमता और टेक्नॉलोजी है केवल सब को साथ लेकर चलने वाली चेतना की कमी है हम जिसे भारत कहते हैं उसका आधार यही समावेश है इस परंपरा की गहराई का उसकी पूरी क्षमता में लाब उठाने का समय आ गया है हमारे देश में कई जबरदस्त संभावनाएं मौजूद हैं लेकिन संभावनाओं और वास्तविक्ताओं के बीच एक दूरी है क्या हमारे पास जरूरी साहस और प्रतिबधता है इस दूरी को तै करने के लिए बस यही सवाल है इस देश में लोगों की एक पीढ़ी के रूप में हमें दिखाना होगा कि हमारे अंदर साहस और निश्चय है इस दूरी को तै करने का और भारत को एक महान राष्टर बनाने का आईए इसे कर दिखाएं